हेलो दोस्तों, आ गई हूँ मैं आप लोगों के लिए आज एक नई वीडियो लेके। आज हम क्या करेंगे कि कंप्लीट नंबर में से एक मिक्स फ्रैक्शन को माइनस करना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये हम कैसे करेंगे, ठीक है। देखो भाई, यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि सौ में से तिरासी बाई तिरासी is to one by three percent को हमें क्या करना, माइनस करना है, ठीक है। हो गया। तो क्या करना है ना, सबसे पहले इसको ले लो, वन बाई थ्री को लो, इसको वन में से माइनस करो, वन में से वन बाई थ्री को माइनस करो तो क्या आ जाएगा, two by three, two by three, two by three लिख लो, ठीक है। अब आपने वन का यूज कर लिया क्योंकि वन में से आपने वन बाई थ्री को माइनस किया। ये वन हमने कहाँ से लिया है, हंड्रेड से लिया है। हमने किससे लिया ये वन, हंड्रेड से। इसका मतलब हंड्रेड में से हम वन को यूज कर चुके हैं। अब हमारे पास कितना नंबर बचा है, नाइन्टी नाइन। हमारे पास कितना नंबर बचा है, नाइन्टी नाइन। इस नाइन्टी नाइन में से अब हमें किसको माइनस करना है, एटी थ्री को। क्यों? क्योंकि भाई वन बाई थ्री को तो हम माइनस करके लिख चुके हैं। अब बचा कौन, एटी थ्री। उसको कर दो नाइन्टी नाइन में से माइनस, नाइन्टी नाइन में से माइनस करो, नाइन्टी नाइन माइनस एटी थ्री कितना आ जाएगा, सिक्सटीन। ये आपका आंसर हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। इतना ही करना है, ठीक है। आपको सिंपली क्या करना है, देखो सबसे पहले तो इस फ्रैक्शन को ले लो, इस फ्रैक्शन को ले लो, फ्रैक्शन को माइनस करो। फ्रैक्शन को किस में से माइनस करोगे, वन में से। वन में से आपने माइनस किया, आपका आ गया टू बाई थ्री, ठीक है। ये टू बाई थ्री आपने से वन में से माइनस किया, इसका मतलब हम वन यूज कर चुके हैं किस में से, इस हंड्रेड में से। इस हंड्रेड में से वन को हम यूज कर चुके हैं, तो अब कितना बचा हमारे पास, नाइन्टी नाइन। और बचा कौन है माइनस करना, एट्टी थ्री। तो एट्टी थ्री माइनस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। समझ में आया, समझ में आया। देखो एक और क्वेश्चन लेते हैं, समझ में आ गया होगा पूरी। देखो मान लेते हैं आपको ही दिया हुआ है इक्कीस is to two by five. एक मिनट, इसको किस में से माइनस करना है, हंड्रेड में से। ये आपका नॉर्मली Percentage में बहुत काम देगा, ठीक है, Percentage में बहुत काम देगा। जैसे लिखा होता है कि hundred percent minus twenty one is to two by five percent को माइनस करके बताओ, ठीक है, Percentage में बहुत काम आएगा। तो इसको क्या करोगे, सिंपली पहले टू बाई फाइव को कंप्लीट करो। टू बाई फाइव को कंप्लीट करोगे मतलब कि तीन बाई पाँच, मतलब कंप्लीट करने का मतलब एक में से माइनस कर लो, एक में से माइनस कर लो तो कितना आ जाएगा, थ्री बाई फाइव ही आएगा, ठीक है। तो थ्री बाई फाइव। अब इसका मतलब आपने एक को यूज कर चुके हो तो एक माइनस कर लो, निन्यानवे। अब बचा कौन है माइनस करना, इक्कीस, तो इक्कीस माइनस कर लो, आठ और सात, तो आ गए seventy eight is to three by five percent. समझ में आई, हमारा आंसर हो जाएगा, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक और देखो, एक और ले लेते हैं, आपसे तो आपको समझ में आ ही गया होगा। मान लेते हैं मैंने लिया sixty three is to one by seven percent, ये हमें माइनस करके बताना है किस में से, हंड्रेड परसेंट में से। किस में से, हंड्रेड परसेंट में से। Hundred percent minus sixty three is to one by seven percent, ठीक है। इसको आप माइनस करके देखो, फिर से वही, फिर से आप क्या करोगे, वन बाई सेवन का साथ ही लिया मतलब कि वन में से माइनस करोगे तो कितना आएगा, Six by seven, six by seven. One आप यूज़ कर चुके, इसमें से बचा निन्यानवे, ठीक है, वन आप यूज़ कर चुके तो बचा निन्यानवे। इस निन्यानवे में से इस तिरसठ को घटा दो तो ये बचेगा मेरा छः और ये बचेगा तीन, तो ये आ गया छत्तीस is to three by six by seven percent, छत्तीस is to six by seven percent. ये मेरा आंसर हो गया, ये मेरा आंसर हो गया। एक छोटा सा क्वेश्चन और ले लेते हैं, फिर इसको एंड करते हैं यहीं पे। मान लेते हैं आपको हंड्रेड परसेंट में से हंड्रेड परसेंट में से seventy five is to one by five percent को माइनस करना है, तो आप कैसे करेंगे? फिर से वही वन बाई फाइव का साथ ही ले आओ, मतलब कि चार बाई पाँच, एक आप यूज़ कर चुके तो निन्यानवे में से पिचहत्तर को माइनस कर दो तो ये आ गया <clears throat> ट्वेंटी फोर, तो twenty four is to four by five percent is my answer. समझ में आया? समझ में आया? तो देखो इतना ही आसान है ये, आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। आपको हंड्रेड परसेंट में से कोई भी परसेंट आपको मिक्स फ्रैक्शन में अगर आपको माइनस करना है तो आपको इसी तरीके से करना है, ठीक है। तो अभी वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, और आपको समझ में आया हो, आपने कुछ सीखा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी, कोई डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और यहीं पे ख़त्म करते हैं। My name is Monica and thank you so much for watching.